नमस्कार दोस्तों वीडियो देखने लिए चैनल सब्सक्राइब किल जिए घंटी दबल जिए से पहला यानि forwarding info का option users को message info section में नजर आएगा जहां से users जान पाएंगे कि कोई message कितनी बार forward किया जा चुका है हाला कि यह जानकारी आपको तभी पता चलेगी जब आप खुद इसे किसी को forward करेंगे यानि अगर आप भी जानना चाहते हैं कि कोई message कितनी बार forward किया गया है तो इसके लिए पहले आपको इसे forward करना होगा इसके बाद ही आपको message info में नजर आएगा कि कितनी बार इसे भीजा जा चुका है बात करें frequently forwarded की तो यह एक टग होगा जो उस message के साथ दिखाई देगा जिसे चार बार से ज्यादा forward किया जा चुका होगा खास बात यह है कि जो भी message frequently forwarded तग के साथ आएगा उसके लिए forward info feature अपलब्द नहीं होगा इससे साफ है कि अगर कोई message frequently forwarded के साथ आया है तो इसका मतलब है कि वह कम से कम चार बार पहले ही forward किया जा चुका है पताते चलेंगी और जैप ने जिलाई 2018 में forwarded दग feature रोल आउट किया था जिससे पता चल जाता है कि कौन सा message आपको forward किया गया है यह message आपके पास forwarded दग के साथ आता है यानि इसके उपर forward दग लिखा होता है